मेरी तरफ से तमाम देखने और सुनने वालूं को अज मैं आप लोगों को फिल्पाइन की सेर करवाँगा और फिल्पाइन से जुड़ी ऐसी बाते बताऊँगा जिससे आपके इलम में यकीनी तोर पर इजाफा और समझदारों को एक सबक मिलेगा लेकिन वीडियो का बकाइदा अगास करने से पहले तमाम नए आने वाले दोस्तों को खुश आम दी अगर आपने अभी तक यूट्यूब पर मुझूद हमारा चैनल सबस्क्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सबस्क्राइब का लें ताके आपको रोज़ाना एक नई वीडियो मिलती रहे 7107 जजीरों पर मुझूद ये मुलक फिल्पाइन जजीरों के मिलाब से बनने वाले मुमालक में दूसरा बड़ा मुलक है जबके पहले नमबर पर अंडोनेशिया आता है जो 17,000 से भी ज़्यादा जजीरों पर मुझूद है अगर हम फिल्पाइन के रखबे की बात करें तो फिल्पाइन तीन लाख मुर्बा किलो मीटर रखबे के साथ दुनिया भर में 72 नमबर पर शुमार होता है फिल्पाइन में 2017 में लगए गए अंदाजे के मताबिक साड़े दस करोड अफराद रहाईश पजीर है और ये अबादी के लिहासे दुनिया भर में बार में नमबर पर शुमार होता है फिल्पाइन की 92 फीसद अबादी क्रिस्चन है दूसरा बड़ा मजब यहां इसलाम है जो फिल्पाइन की अबादी का तकरीबन 6 फीसद के करीब है बाकी 2 फीसद दीगर मज़ाभ के मानने वाले हैं इस जजीरे पर 1521 में एक स्पैनिश बशिंदे ने पहली बार कदम रखा और इसकी खोज लगाई क्यूंकि इसे एक स्पैनिश बशिंदे ने पहली बार देखा था तो स्पेन ने इस जगा को अपनी मलकियत करार दिया दी वलाला बोस स्पेन का ही एक बशिंदा था जिसने किंग फिलप दोम के नाम से इस जजीरे का नाम फिल्पाइन रखा था आने वाली तीन सदियों तक फिल्पाइन को स्पेनिश की एक कालूनी के तौर पर स्पेन के कबजा में रखा गया 1898 में अमरीका और स्पेन के दरमयां होने वरी जग के नतीजे में अमरीका ने फिल्पाइन को अपने कबजे में ले लिया दूसरी जंगे अजीम के शुरू शुरू में जपान ने फिल्पाइन पर चड़ाई शुरू कर दी और बेशतर हिस्सों पर अपना कब्जा जमा लिया जिसे अमरीकन फौज ने 1944 में दुबारा अजाद कर वा लिया अजादी की आवाज तो पिछली दो दोहाईयों से बुलंद थी मगर जपान से दुबारा अमरीका के कब्जा के बाद इस आवाज ने जोर पकड़ा और चार जुलाई 1946 को फिल्पाइन के लोगों ने अपने आपको एक अजाद मुलक का शेहरी होने का एजाद दिलवाया फिल्पाइन जिनुबी एशिया में मौजूद सबसे पहला अजादी पाने वाला मुलक है 1947 में फिल्पाइन ने अमरीका से होने वाले 99 साला मुआहदे के तहट अमरीका को फिल्पाइन में 23 फौजी हवाई अड़े काइम करने की इजाज़त दी जो अमरीका ने आने वाले वक्तों में किसी भी जंग में इस्तमाल की खातर अपने लिए महफूद कर लिए फिल्पाइन के बारे में अगर दिल्चस्प हकाई की बात की जाए तो मनीला शहर फिल्पाइन का दारल हकूमत है 35.30 मरबा किलोमीटर रकबे पर फैला हुआ ये शहर अपने अंदर तकरीबन 17 लाख अफराद को समोए हुए है ये शहर दुनिया के गंजान अबादी वाले शहरों में शुमार होता है फिल्पीनो और अंग्रेजी फिल्पाइन की कौमी जुबाने है फिल्पाइन पर कई कौमों का रंग चड़ा हुआ है जिन में स्पैनिश, अमरीकी, चीनी और मिलेशियन काबले जिक्र है यही वज़ा है कि फिल्पाइन में मुख्तलिफ कौमों और कॉबीलों की मुझूदकी से बुली जाने वाले जुबाने जुबाने की तदाद 184 से भी ज्यादा है फिल्पाइनी पैसो फिल्पाइन में चलने वाली करंसी को कहा जाता है एक फिल्पाइनी पैसो पाकिस्तानी दो अशारिया दस रुपों के बराबर है फिल्पाइन का कालिंग कोड पलस 63 है फिल्पाइन वकत के लिहाज से पाकिस्तान से तीन घंटे आगे है फिल्पाइन में तालीम की शर्रा 96 फीसद के करीब है जबके फिल्पाइन में 607 सरकारी और 1573 प्राइवेड तालीमी अदारे काम कर रहे हैं फिल्पाइन में बच्चे को 6 साल की उमर में स्कूल वेजा जाता है मुसल्मानों, चीनियों और क्रिस्चन के तमाम मजभी तहवार पर फिल्पाइन के स्कूलों में छुटी होती है फिल्पाइन एशिया में सबसे ज्यादा तादाद में क्रिस्चन लोगों का हामल मुल्क है इसलिए फिल्पाइन में क्रिस्मिस का तहवार भी सबसे लंबा मनाया जाता है जो के स्टमबर से लेकर जनवरी तक जारी रहता है बास्किट बाल फिल्पाइन में सबसे ज्यादा और शोक से खेली जाने वाली खेल है जबके दीगर शौक से खेली जाने वाली खेलों में बाकसिंग, वालीबाल, फुटबाल, बैडमिंटन, कराटे और दीगर खेलें शामिल है फिल्पाइन के बारे में मशूर है जब फिल्पाइन के कराटों के मैच टीवी पर दिखाये जाते हैं तो फिल्पाइनी अवाम इस कदर शौक से टीवी देखती है कि शेहरू में जराइम की शर्रा सिफर फीसद तक पहुंचाती है फिल्पाइन के बारे में वो लोग अभी तक तजस्स का शिकार होंगे जिनको उनकी मन पसंद मालूमात अभी तक नहीं मिली हैं चलिए आपको वो तमाम बाते बताते हैं जिसके बाद हो सकता है कि आपके जहन में कुछ तबदीली वाक्य हो फिल्पाइन की लड़कियों के बारे में मशूर है कि वो चंद पैसों की खातर किसी भी काले गोरे या सामले शख्स की महभूबा बनने के लिए राजी हो जाती है फिल्पाइन की लड़कियां दीगर मुमालक में होटलों, मसाज सेंटरों और दीगर ऐसे काले धंदू में मलवस पाई जाती है जहां पर लोग सिर्फ जिसमानी तस्कीन हासिल करने के लिए आते हैं फिल्पाइन को दुनिया भर में सबसे स्याधा मेसज करने वाला मुलक भी कहा जाता है एक दिन में तकरीबन 450 मिलियन ऐसेमैस फिल्पाइन से दीगर ममालक को भीजे जाते हैं जिन में सबसे ज़्यादा SMS मुसूल करने वाले मुमालक में यूर्पियन और यूएस कंट्रीज शामिल है लेकिन एक तदाद पाकिस्तान, बंगला देश और दीगर एशियाई मुमालक को भी बेजी जाती है अगर आप फेस्बुक पर नई आईडी बना कर किसी फिल्पाइनी लड़के को अपना दोस्त बनाते हैं तो आने वाले 24 गेंटों में आपको दरजन बार फ्रेंट रिक्वेस्ट के साथ कई हसीनाओं के SMS मुसूल होंगे कुछ ही लम्हों में दोस्ती होने के बाद आपको आपकी नई बनने वाली महबूबा की तरफ से उसकी मुस्कुराती हुई तस्वीर या एक अदद काल मुसूल होगी जो किसी भी मंचले को बहकाने के लिए काफी होती है उसके बाद SMS और काल्स का एक ऐसा सिल्सला शुरू होता है जो मुस्तक्बिल करीब में इस वज़ा पर खतम होता है के जब आपको एक फिल्पाइनी लड़की की तरफ से दुख भरीदास्तान सुनने को मिलती है जिसका साफ साफ मकसद उसे पैसों की जरूरत होता है या फिर एक वज़ा ये भी बनती है के आपका दोस्ती आपको एक खुशखबरी सुनाता है के मेरी एक फिल्पाइनी लड़की से नई नई दोस्ती काइन हुई है लड़की का नाम सुनते ही आप और उस लड़की की दोस्ती कमजोर होना शुरू हो जाती है अगर हम यूँ कहें के एक फिल्पाइनी लड़की के हिसे में औस तन तीन बुई फ्रेंड्स आते हैं तो ये कहना भी बेजाना होगा हमारी वीडियोज को लोग बड़े शौक से देखते हैं और अक्सर अपनी फैमिलीज के साथ देखते हैं इसी तरह की बाते करना हमें शौबा नहीं देता मगर हम इन लोगों में शाओर पैदा करना चाहते हैं जो इन टके टके पर बिखने वाली लड़कियों की बातों में आकर अपनी आमदनी का एक हिसा इन पर खरच करते हैं और अपने घर बाल को बरबाद कर लेते हैं अपना वक्त जाया किये फिल्पाइन के बारे में कुछ मजीद जानते हैं फिल्पाइन दुनिया में मौजूर एक ऐसा मुलक है जिसके जंडे में आपको नीला रंग उपर देखने को मिलेगा लेकिन जंग के दुरान नीले रंग को नीचे कर दिया जाता है और सुरख रंग को उपर कर दिया जाता है फिल्पाइन में नई नसल के जनवरों की तादाद दूसरे मुमालक से ज्यादा पाई जाती है दुनिया का सबसे चोटा हरन 40-45 सेंटीमीटर की जिसामत रखने वाला ये जनवर भी फिल्पाइन में ही पाया जाता है जहां पर दीगर मुमालक से तालुक रखने वाले अफराद फिल्पाइन की शहरियत के तलबगार नजर आते हैं वहीं पर फिल्पाइन की नوجवान नसल यॉर्पी मुमालक की तरफ रुख किये हुए है तकरीबन एक करोड बीस लाग से ज्यादा फिल्पाइनी लड़के और लड़कियां दीगर मुमालक में काम के सिल्सले में गए हुए है फिल्पाइन की शहरियत के मुतलिक आपको बता दूँ कि फिल्पाइन में शहरियत गएर शादी शुदा अफराद को 10 साल फिल्पाइन में रहाईश रखने के बाद हासिल होती है इसके लिए भी दो शरायत का होना लाजिम है नमबर एक आपकी उमर 21 साल से ज्यादा हो नमबर दो आपके पास फिल्पाइनी 5-10,000 या इन से ज्यादा रकम या उसके मतوازी कोई प्रापर्टी हो अगर आप फिल्पाइन में जाकर शादी करते हैं तो ये अर्सा 10 साल से कम होकर 5 साल तक आ जाता है फिल्पाइन की शहरियत से पहले आप से ये एहद भी लिया जाता है कि आप फिल्पाइन के अलावा अपने पहले देश की शहरियत को तरक कर देंगे फिलपाइन को अगर हम नक्षे पर देखें तो फिलपाइन के मच्रिक में फिलपाइन सी मगरिम में साउड चाइना सी शमाल में ताईवान और जजेरा बॉर्नियो जबके जनूम में सैरीबस सी मुजूद है Filipeine की नर्सें दुनिया भर के अपने फराइज सार इन्जाम दे रही हैं पुरी दुनिया की नर्सों में 25 पीस आदाद Filipeine की नर्सों की है दुनिया के 10 बड़े शापिंग माल्स में से 3 बड़े शापिंग माल्स Filipeine में ही मौजूद हैं एक अंदाजे के मताबिक फिल्पाइन की 26 फीसद अबादी शदीद गुर्बत का शिकार है ये वो इलाके हैं जिन में ज्यादा तादाद मुसल्मानों की पाई जाती है इन लोगों का पिछले सालों से एहतजाद जारी है कि उन्हें अजादी दी जाए इसी वज़ा के पेशे नज़र इन अलाकों में ना तो ज्यादा तरक्याती काम हुए हैं और ना ही इन अलाकों में तालीम की आला सहुलियात में यसर है कि वहां के लोग पढ़ लिखकर इस काबल हो सकें कि अपने जजीरों को सवार सकें दुनिया में सबसी ज्यादा कोकोनट की पैदावार फिल्पाइन में ही होती है फिल्पाइन अपनी आमदनी का एक बड़ा हिसा कोकोनट की एक्सपोर्ट से हसिल करता है दुनिया के किसी भी मुलक की निस्बत फिल्पाइन में तोफान ज्यादा आते हैं मगर इसके बावजूद फिल्पाइन कुदरती जखायर से माला माल है पट्रोलियम मसनुवाद कापर और फलूं के इलावा फिल्पाइन अलेक्टरोनिक्स की अशिया और गार्मिन से अपनी आमदनी में इजाफा करता है तकरीबन पचास से साथ लाग सिया एक साल में फिल्पाइन का रुख करते हैं फिल्पाइन अपने मुलग की दस फिसद आमदनी इनी सियाहों की मद में जमा करता है फिल्पाइन से हर साल तीन लाग से जाई लड़कियों को जिनकी उम्र 15 से 20 साल होती है या बाज 11 साल की भी होती है इनको समकल किया जाता है और फिर दूसरे मुमालक में थेकेदार इनसे गलत काम की मद्बे हजारूं डालर कमाते हैं बाज फिल्पाइन का कौमी परिंदा है फिल्पाइन के इस कौमी परिंदे की तादाद अब कम होकर सिर्फ 500 के करीब रह गई है पाकिस्तान की तरह चंबेली का फूल भी फिल्पाइन का कौमी फूल है कोबरा सांपो की एक बड़ी तादाद एंडोनेशिया की तरह फिल्पा बाद वो यहीं छोड़ गए थे आज भी मुसाफरों को उठाने के लिए इस्तमाल होती हैं किराबा यहां का कौमी जनवर है जिसे हम बैंस कहते हैं फिल्पाइन में इसे खेती बाड़ी और बैल गाड़ी के तौर पर इस्तमाल किया जाता है दोस्तो यह थी फिल्पाइन के बारे में दिल्चस्प मालूमात वर मबनी एक तफसीली वीडियो अगर इस वीडियो से आप लोगों के इलम में इजाफा हुआ हो तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ वाट्स वैप और फेस्बूक पर जरूर शेयर करें ताके वो लो मुझे दे इजाज़त अल्ला निगेवान हुआ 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 हॺं हुआ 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 हु η पर शेत अल्ला फन्वर टाके फटीं तो कि दीडियो